कपास के उत्पादन में गिरावट के अनुमानों के बीच कीमतों में उछाल जारी है। कपास की बाजार कीमतें न्यूनतम समर्थन मूल्य यानी MSP से आठ फीसदी ऊपर पहुंच गई हैं। दरअसल घरेलू स्तर पर कीमतों में देखा जा रहा उछाल विश्व बाजार को भी प्रभावित करेगा। भारतीय कपास संघ के अनुसार पिछले सीजन में कपास का उत्पादन 325.29 लाख गांठ दर्ज किया गया था, जिससे सात फीसदी कम रहने का अनुमान है। ऐसे में कपास की कीमतों में और उछाल देखने को मिल सकता है। केंद्रीय कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय की ओर 27 सितंबर को जारी बुवाई आंकड़ों में कपास के रकबे में भारी कमी दर्ज की गई है। खरीफ सीजन 2024 में देश भर में किसानों ने 112.76 लाख हेक्टेयर में कपास की खेती है। यह आंकड़ा पिछले साल के बुवाई आंकड़े 123.71 लाख हेक्टेयर से 13 लाख हेक्टेयर कम है। किसानों के कम बुवाई करने के चलते उत्पादन में गिरावट के संकेत तो पहले ही जताए जा रहे थे, जबकि अगस्त से सितंबर में मानसूनी बारिश और बाढ़ से कई इलाकों में कपास की फसल को नुकसान पहुंचा है। खरीफ सीजन में कपास के बुवाई क्षेत्रफल में कमी और बारिश की स्थितियों से हुए नुकसान के चलते भारतीय कपास संघ ने उत्पादन में गिरावट का अनुमान जताया है। कपास संघ के अनुसार 2024 से 25 में कपास की फसल पिछले साल के मुकाबले सात फीसदी घटकर 170 किलो की 302.25 लाख गांठ रह जाएगी। पिछले सीजन में उत्पादन 325.29 लाख गांठ दर्ज किया गया था। ऐसे में अक्टूबर 2024 से शुरू हुए नए सीजन में भारत का कपास आयात बढ़कर 25 लाख गांठ होने की आशंका है, जो एक साल पहले सिर्फ 17.5 लाख गांठ था। कपास उत्पादन में गिरावट अनुमानों के बीच कपास का दाम न्यूनतम समर्थन मूल्य यानी MSP से करीब आठ फीसदी ऊपर पहुंच गया है। commodity price इंडेक्स एगमार्कनेट के अनुसार 22 अक्टूबर को राजस्थान की घड़साना मंडी में कपास का मॉडल price आठ हजार एक सौ रुपये प्रति क्विंटल पहुंच गया है। यह कीमत कपास की MSP सात हजार पाँच सौ इक्कीस रुपये प्रति क्विंटल से करीब आठ फीसदी अधिक है। इससे पहले 21 अक्टूबर को मंडी में कपास का दाम आठ हजार तीस रुपये प्रति क्विंटल था। करीब पंद्रह दिन पहले यानी 5 अक्टूबर को गुजरात के अमरेली जिले की बाबरा मंडी में कपास का मॉडल price सात हजार छह सौ पाँच रुपये प्रति क्विंटल पर दर्ज किया गया था। एक्सपर्ट के अनुसार करीब एक महीने से कपास की थोक कीमतों में बढ़ोतरी देखी जा रही है। कम उत्पादन अनुमान को देखते हुए घरेलू कीमतों में और उछाल विश्व बाजार को भी प्रभावित करेगा, क्योंकि भारत कपास के सबसे बड़े उत्पादकों और निर्यातकों में से एक है। Bureau report, Market Times TV.